नमस्कार दोस्तों आज हम बेकार चूड़ी से बनाएंगे बहुत ही सुन्दर धनुस तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं तो आज हम बनाएंगे सिर्फ एक वेश्ट चूड़ी से बहुत ही सुन्दर तनुस तो इसके लिए मैंने पास ये एक चूड़ी थी उसका मैंने यूज किया है अगर आपके पास कोई भी तार वगराज ना हो तो आप सिर्फ ये चूड़ी से बहुत ही प्यारा सा तनुस बन अब मैंने यहां पर एक चूड़ी ली ढु disparity मेरें लिया है और इसका जो एक्स्टरा पाट है मैंने कटकर लिया है आपको जिस साइच का थनुस बनाना हो उसी साइच का आपको चूड़ी का साइच रखना मैं बड़ा छूटा कर लीना है ना रखहा मैं एग यह समेंटर मे अब थोड़ा सा ज्यादा और ठीक कर देंगे हम जैसे बिल्कुल धनुस होता है उसी तरह से अगर आपके पास इस तरह सा पकड़ना हो तो कोई बात नहीं आपके पास जो किचन में यूज करते हैं वो शांसी होती है उसका भी यूज कर सकते हैं और अब मैं यहाँ पे जो से है उसे बिल्कुल धनुस की आकार का बना रहे हूं आप देख सकते हैं इसका एक पॉइंट मेंने राउंड मोट दिया है और दूसरी सायड़ भी मैंने इस तरह से मोड दिया है तोड़ा सा वाठेडा मेरा हो गया हो तो उसे जमिन पर इस तरह से रखके इस प्लैट कर सकते अब इसे पूरा परफेक्ट सेप बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एल्यूमिलियम फॉइल पेपर लिया है और इसको हम इस सेप के उपर राउंड राउंड व्रैप कर देंगे इस तरह चारवल इसको लपेट देना है आप देख सकते है थोड़ा सा उपर की बीच में ज्यादा रखना है और लाश्ट में थोड़ा कॉम रैप करना है ऐसे राउंड राउंड करते जाना है अगर आपके पास अगर इस तरह का फॉइल पेपर ना हो तो आप कोई भी पेपर भी इसके साथ इस तरह से लपेट सकते है अब यह देखिए मैंने पूरा परफेक्ट से तयार कर दिया है तो अब हम इसके उपर एक गोट्टा लेज है मेरे पास उसका मैंने यहां पर यूज किया है आप चाहे तो आपके पास जो भी लेज अवाइलेबल हो अगर लेज ना हो तो कोई भी कलर का कपड़ा भी चलेगा उसे इस तरह से पत्ली-पत्ली-पत्टी तो भी लगाते जाना है ताकि यह परफेक्टली कवर हो जाएगा तो चलिए धनुस तो बिल्कुल रेडी हो गया है अब इसे हम थोड़ा सा और ज्यादा रेकोरेट करेंगे तो रेकोरेट करने के लिए मैंने यहां पर गोल्डन मोती से इस तरह से छोटे लटकन बनाए है और इसे एक साइड यहां पर इस तरह से टांग देंगे आप देख सकते हैं मैंने यहां पर गलू लगा के थोड़ इसी छोटी सी नौट बांदी है अब फिर से यहां पर थोड़ा सा गलू लगाना है और मेरे पास थोड़ा सा उनका टुकड़ा है उसे हम यहां पर कर सकते हैं तो अब ये उनसे भी में थोड़े थोड़े अंतर पर इसे इस तरह से राउंड राउंड फिर से इसे लपेट लोगी लपेटने से क्या होगा कि ये ज्यादा अच्छा लगेगा और बिल्कुल रियल धनुस के जैसा ही लगेगा ये तो चलिए ये धनुस रेडी ह हो गया अब हम इसकी पनच बांदेंगे तो इसके लिए मैंने यहां पर गोल्डन कलर का जो त्रेड होता है उसका यूस किया है इससे हम इसकी पनच भी बांदेंगे तो ये बन जाएगा परफेक्टली राम जी का धनुस तैयार तो अब ये धनुस तो रेडी हो गया है होती है उसका यूस किया है उसका जो कॉटन है उसे मैंने निकाल दिया है और थोड़ा सा ज्यादा कट कर लिया है अब उसके अंदर इस तरह से आप वीडियो में देख सकते है उसी तरह से थोड़ा थोड़ा ज्यादा कट कर लेना है जो उसकी पाइप होती है उसे दोनों स साइट से कट लगा कि उसे बीच में से थोड़ा सा कटिंग कर लेना है आपको मैं बता नहीं सकती बर आप वीडियो में देख सकते हैं उसी तरह से हमें इयर बढ़के दोनों साइट से इस तरह से कट कर लेने हैं यह कट क्यों किया है यह मैं भी बताती हूं आपको अभी से इ यहां पे एक golden color का पतला वाला cardboard है अगर आपके पास ऐसा golden cardboard ना हो तो आपको भी wedding card का भी यूज कर सकते है या फिर कोई sweet का भी sweet box का भी यूज कर सकते है तो अब मैंने इस golden card से इस तरह के जो बान के जो safe होते है आगे के और पीछे के उस तरह से cut करके यहां पे लगा दिये है अब आपको पता चला होगा कि मैंने बढ़के आगे और पीछे का हिस्दे को पतला क्यों बनाया था क्योंकि इसके उपर हम इस तरह का cardboard लगा सके तो अब यह बान रडी हो गये है अब मेरे आपके पास यह golden color का acrylic color है उसे मैं इसे cover कर लूँगी अगर आपके पास ऐसे acrylic color भी नहीं है तो आप कोई भी ऐसी golden color की nail polish से पीसे इतरह से color कर सकते हैं अब मैं यहाँ पे सारे बान के उपर golden color करके थोड़ी देर सुखने के लिए रख दूँगी तब तक मैं बान को जो रखते हैं वो बनाएंगे अब उसे आप लोग मुझे यह बताए कि उसे हिंदी में क्या कहते हैं कॉमे प्रविडल कलर का cardboard यूज किया है और उसे हम इस तरह से round कर देंगे अगर आपको यह बड़ा बनाना है तो आप यहाँ पे आसाने से स्टेपलर लगा सकते हैं और एकदम round बन जाएगा यहाँ पे मैं एकदम small size का बना रही हूं इसलिए इसके अंदर स्टेपलर जरा भी न चारोर से छोटे-छोटे कट लगा के यहां पे बीच में बिठा दिया है और इसे एक साइट से फैवी बॉन लगा लिया है आप वीडियो में देख सकते हैं इस तरह से चारोर फैवी बॉन लगाने के बाद जो मैंने cardboard अंदर डाला है उसे यहां पे फिट कर देना है तो य इसे डेकोरेट करने के लिए मेरे पास पतली वाली थोड़ी सी लेस है तो इसे मैं इसे border के उपर इस तरह से लगा लोंगी आप चाहे तो कोई भी श्टॉन या फिर टिकी इसका भी यूज़ कर सकते हैं यह देखे मैंने उपर की साइट थोड़ी सी लेस लगा ली है और इ मेरी चैनल पर नए है तो सब्सक्राइब करना मिलकुल भी मत भूलेगा तो अब हमारा धनुस बान और बान को रखने का बॉक्स भी रेडी हो गया है तो यहां पर मैंने उन लगा लिया है यह उन मैंने इसलिए लगाया है ताकि हम प्रभु जी को पहनाएंगे तो पीछे क प्यारा सा धनुस रेडी हो गया है तो अगर आपको यह धनुस अच्छा लगा हो तो कॉमेंट करके जरूर बताएगा तो चलिए फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ नए आइडिया के साथ तब तक के लिए जैसे राम जैसी क्रस्ना बाई बाई